सो हलो अब्रिवान वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल सो आपका स्वागत स्काय टेक्स ट्रेडिंग में और आज इस वीडियो में आपको सिक्रेट एसनार लेवल्स बताऊगा मतलब हिडन लेवल्स बताऊगा जो कि हिडन लेवल इसलिए है विकोज आपको देखने में कि यह भी लेवल होता है और यह लेवल को अगर एसना लगाते हो लेवल पर तो आपको हैई करेसी मिलेगी आपके ट्रेडिंग में थोड़ा बेनिफिट्स और प्रॉफिट्स ज्यादा मिलेगे लॉस कम मिलेगे तो वही मैं आप आपको लाइफ सिखाने आवालाओ ड्रॉ कि क्लिट्स करो कि ये फाल्तू की场 मैं इसे कमाने के बिजनिस होता है आपको बिजनिस करना बाईरि में स्रीव थर्ट फंपर से को किसी बीनेफ सब्रॉन दिने को तैयर हो ये फ्री आफ में से और सब कुछ hidden levels बताते हो hidden तरीके बताता हो binary trading में secret और hidden चीज़ बहुत सरी है बिकाज वह hidden और secret चीज़ पाता नहीं कब तक रहेगे मैं तो देखता था कि कोई तो होगा बताएगा बट कोई है नहीं इसमें market में क्योंकि सब चाहते ही कि आप लोग loss करो और loss करने के बाद यह company को फायदा हो company जो win करेगे उनको profit होना जी है देखो गया यह company worldwide है तो देखो इतने दुनिया में कितने लोग है और उसमें से सिर्फ यह लोग है इंडिया को पीछे रखना चाहते है बट मैं नहीं चाहता कि इं सब क्या है तो सबका हग बनते हैं कि यह सीखने को मिले और सीख भी सके और प्रॉफिट भी निकाल सके क्योंकि इनके जेब में से आप प्रॉफिट निकर रहा हो यह company से प्रॉफिट ले रहा हो ठीक है अब यह बहुत हो गया है बोल दिया मैंने अम डारिक में बाइनेरी सबकुच लेवल्स वगरे ड्रॉकर के लिएक होगा अगर इसके पहले मेरे वीडियो से देखें जिसमें सिक्रेट एंसे नार का क्याप अब बारे में बता है और मार्केट में बहुत ज्यादा सिक्रेट है इस रॉकेट साइंस बिलकुल नहीं है इजी तरीके से ठंडी दि पर चल रहा है अभी तो मैंने फाइब सेकेट का चार्ट लिए क्योंकि मैंने इसको थोड़ा आना जूम आउट किया हूँ विकोज आप में यह खाली जागे आपको समझाने वाला इसलिए तो ठीक है इसमें मार्केट में एक फॉर्मॉला होता है ठीक है हीड़न लेवल्स तीक में मैंत करना उता उसके हिसाब से बाइनरे ट्रेडिंग में यह चीज और यादते है अब फुल फॉर्म भी बताओगा और साथ मैं आपको समझाओगा ठीक है हे फॉर्मुला का नाम है थे फॉल फिक होता है फिर से हो आप नट अंट डॉม कर सकते हैं इसको मोब फार में कर लो यह पर भी नोट्डाउं कर लो एक फॉर्मुला का नाम है c o c candle overlap controlling ठीक है candle overlap controlling का मतलब अभी मैं समझा दिया हूँ आपको फुल फॉम बता दिया हूँ बट अभी मैं candle stick draw करके आपको single single candle पहपको सम्झाव है ठीक है background noise आए तो अब सब को पाता है बेरिश केंडल ओपन कहा पर होता है यहां पर होता है क्योंकि यह मार्क केंडल नीचे आता है ठीक है नीचे आके यहां पर जाकर इसका बताऊगा ना आपको तो आपको समझे का भी मैं बताऊगा ना तो फिर लंबी वीडियो सोचेगी तो ठीक है मैं डाइरेक्ली आपको समझा दे था हूँ जहाँ पर ऐसक कहा खैमटर यहाँ वहा ठीक है अब का बीलिख करे इसके और बेड उपन उपन यहाँ उपन रुर्ठ देना चीए वह रिक नहींक LAB तो इसको बुरी बिलिख कर देना चीए जैसे candle को overlap कर लिया उसके बाद control कर लिया बट आपको मैं एक psychology बता रहा हूँ कि इसके तरह की से COC होता है यह COC है अब bullish का बते देता हूँ ठीक है यह bearish का हो गया ठीक है आब यहाँ बता बना देता हूँ यहाँ बुलिश की candle बनेगा ठीक है अब इसके बुलिश का क्या होता है बुलिश का कभी बिभी ऊपन नीचे में होता है क्योंकि यह candle खाने के लिए रिडी रहता है यह उपर जाता है मार्केट और यहाँ पर जाके क्लोस देता है अब यहाँ पर sec कैसा बनेगा ऐसा बनेगा क्योंकि यहाँ पर अब बूरीश बनना चीए चिविए यहंपर इस को ब्रेक कर दे लाज लिए फिर बाद में उसको कंट्रोल कर लिया बेरिश यहाँ प्रदों हो गया है मतलब बूरीश अब तरगे मारकेट में लेवल्स कईسी लगाते हैं कि हमारे लेवल्स होते ही 2012 हीस के पास में देखा की दिखा देता हूँ आपको यह सब.." में क्लिंग कर ले तो हटा देता हूं यह सब कुछ तो ठीक है यह हटा दिया अब देखो फाइब सेकंड चल रहा है मैं चलता हूं अभी वन मिनिट में ज्याद तर तो लोग वन मिनिट में ही ट्रेट करना पसंद करते हैं बट मैं कभी-कभी सजेस करता हूं कि 5 मिनिट में कर अब देखो गाइस जैसे कि मैंने बाता हूं और अब आपको बटॉ हे वेन funniest से यहेंडियो अब यह देखो गाई यह आपे सी हो गया यह देखो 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 अब देखो हैद्झ यहाँपे न यहाँ यहाँपे देखो यहाँपे नphon is बंद रही है सोरिए बरिज बन रहे हटाप बरे हमारे आप बर एक लेवल लग गया है इसतरीके से हमारे लगाए जाते हैं वह अब ढ़े हम भी देखेंके और को या पर देखना परतें आपको ठीक है अब देखो यहाँ पर भी एक लेवल बन गया भर इसके पास्मा मत लेवल लगाओ क्योंकि आपको इन्है ग्जक्ट लेवल लगाने हैं जब भी मार्केट के केंडल चलते रहे अब देखो यहां पर अभी नीचे में लेवल्स कहां पर मिलीगा अपने को नीचे में लेवल्स डोनने पड़ते हैं आपको ओरलैपिंग समझना पड़ेगा जैसे यह भी एक है ठीक है और यह दे लिया अभी इसका देखो आज जल्दी अब यह देखो यह ही दिक गया आपको ही देखो ओपर से रीजेक्शन है नीचे यह रीजेक्शन है अब इसको ओपर नंचे आई इतना के ळड़ में दिया अब यहां पर ओपन हुई थी यह बॉलिख कंडल में उसको ब्रेक कर लिया ठीक है अब यह आपको समझ में आ रहा हो गा हुग यहाद निंगो ये bullish candle ने break कर डिया तो हमारे मार्कट यहां तक आएगा क्योंकि यहां पर यहां पर इसने भी respect की यहां से rejection मिला है क्योंकि जो लेवल स्रेट निया पर rejection मिलते हैं इस 네 चाइन मिला है यहां बेस्वेक्ण लिए इसको प्रेकज कर लिए- Second यह candle आया बेरिश का फिर यह स्ट्रॉंग बेरिश का candle आया ठीक है अब यह सब कुछ आपको देखना है गाइस अब यहाँ ठीक हाप मिलेगा अपने को उसके हिसाब से देखते हैं जल्दी जल्दबाजी नहीं करेंगे बिल्कुल मार्केट में ठीक है अराम से काम करेंगे है हमारे लेवल्स लग गए हैं अब देखते हैं यह जो candle बन रहा है बूलिश का candle बन गया है फिर आया बेरिश का candle अब देखो यहाँ तक अभी तक तो C.O.C. बना नहीं है और इसके पास में बना है फिर भी एक लेवल्स लगा देते हैं आपके सामने में आपके सामने में ल इत्ते पास में भी फ्रहत लगा ओक्यूकि हमारे कभी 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 काम नहीं करते है यह से रहे उप्निंग को यह बेरिशने कर दिया है यह ब्रैइक कर दह сердि ब्र शांब मार्केट में जल्दी से हम ट्रेडिंग नहीं करेंगे मैं सबसे पहले आप लोगों को सीखा रहा हूँ ठीक है इस तरीके से होता है मैं आप पीछे में भी समझा सकता हो आपको आपको पास में समझ गया होगा वह अच्छे वात हैं मेरे लिए क्योंकि आपको आपको आयना ज देखो इसका यह बूलीष कए बन रहे हैं बेरिच के ऑपनिंग को यह कर दियाए क्यों आपको देखहों कैसा है मार्केट अभी उपपर चल रहे है तो ठीकेब बाद में एक बुरERT का आया और इसने क्या कर दिया है यह जो लेवल लेता हो यह देखो इसके ओपनिंग को ईसने कर दिया है ओवरलैप मतलब सीओसी कर ले आपर पर दिया है तो वह हमारे सीओसी हो जाती है तो देखो पहले मैंने लगाने तक है यह बीरिशका अभी भी है हमारा Gap है ठीके यह बेरिशका देखो यहाँ पर बनी है देखो मैं पेंसिल से बना देता हु तब तक हमारी यह ट्रेडवीन होती रहेगी यह बेरिश बनी थी इसका उपनिंग उपर रहा था यह नीचे आये था और यहाँ पर जाके मैं नहीं चाहता कि आपको मेरी वीडियो से ना फिर भी कनफ्यूजन रहा है कुछ भी समझें ठीक है मैं सिखाने के लिए आपको ऐसा नहीं है मैं सिखा के छोड़ देता हु ठीक है हमारे यह हो गया तो अब देखो यह अच्छे से बेरिश बन गी है और हम लोग अच्छे त किन्ता है क्या को सी युषिट दाता है यह ऊच्की सी लगाना होते क्वाणाबात जिक हो यह अचंहिए पर को सब नहीं ररेजस्टनस रहते और दीक है अब आप देखो गईस बराबर जाकर रहे Savior तो बिश आ क्लोजिंग दिया हो आप यह अले बेरिश नहीं ठीक है अब देखो यह कैंडल बन गए अभी इसका सी बनेगा ना तो यह सी लगा दो आप ठीक है यह बुलिश का देखो कैंडल नीचे ओपन हुआ था और यह बेरिश नहीं उसको ओवरलाप कर लिया अभी 100% नहीं बोल सकती यह उपपर भी जा सकते है कैंडल बट मेरे देखो गए साहिब है तो कंफर्म हो गया कि इसने ओवरलाप कर लिया तो ठीक है यह पर ओवरलाप कर लिया आप देखेंगे हम लोग और बेरिश के ट्रेड ले सकते हम लोग अभी कुछ गारेंटे नहीं क्यूंकि हमारे लेवल बतें आपको तो ठीकि है अभी लेवल्स तो हम लोग अभी देखरें नहीं है ठीकि अब कुमन लेवल का नहीं बता रहा हूँ अब में और बेरिश के लिए लिए इसकी ओपनिंग थोड़ा वेट करनें इस फट से नहींश ड्रे लेना आपको देखना एक यह कना और एक ट्रेड लिया देखो यह भी शॉर्ट होगी क्योंकि हमारे सी उसी आप से फ़हले कंप्लेट कर लिया ठीक है हम लोग सी उसी पर ट्रेट कर रहे हैं ठीक है यह बुलिश कर दिके यह दो कब है तो हमारे फेवर में चल रहे है अच्छे कैंडल बन रही है ठीक है उपन जहां से होता है उपर जाता है और येहा है ओपे क्लोजिंग देता है तो यहाा पर सीय उसी कईसे कर लेना चैए केंडलल ओर बुलिश कर लिये ऑपनिंग की ख अब देखो गाइस 3600 फूटी आम लोग याप भीन कर लिए और हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया है और मार्केट से अभी थोड़ा टाइम शुट्टी लेने का टाइम होता है क्योंकि आप अगर बेठा रहा हुगा तो फिर और सैकोलोजी मेरी बदल जाएगी तो ल प्रॉफिट कर लेते बट आपको अनलाइस में पक्का रहे ना चाहिए और मैं चाहता हूँ कि आप लोग की अच्छी रहे इंडिपेंडेंट ट्रेटर बने कोई बात नहीं मैं सीखाने के लिए बस आप लोग सीकूँ और यह कॉंसेप्ट आपको समझा कि नहीं समझा फि क्योंकि वह वीडियो को है ना मैं पहले वह वीडियो का जो रहता है आप SNR बोले थे पीछले बार SNR पर वीडियो बनाऊ SNR पर वीडियो बनाऊ SNR पर वीडियो बनाऊ SNR का जो था मैंने पहले डिसाइड कर लिया था कि कौन सा वीडियो किस दिन डालना है ठीकि आपको सी झाल